So now take out page number hundred and fifty five, bottles and buckets. वहाँ पे आपको दिया है, कहा गया है कि एक लीटर वाली बॉटल लीजिए, एकदम एम्प्टी बॉटल लेना है जो वन लीटर के साइज़ में। अब आपको अपने घर के बहुत सारे बॉटल्स, मग, जग, ग्लास, बाउल, ये सब कुछ आपको कलेक्ट करना है और फिर आपको वो वन लीटर वाले बॉटल में पानी फिल करना है और हर एक बाउल में डाल के देखना है, मग में डाल के देखना है कि किसमें वन लीटर से ज़्यादा पानी आ सकता है और किसमें वन लीटर से कम पानी आ सकता है। जैसे कि आपके घर में जो बाउल होता है, कटोरी जिसे कहते हैं, तो उसमें वन लीटर से कम पानी आता है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लेस देन वन लीटर में सबसे पहले बाउल लिखा है। और बड़ा सा कुकिंग पॉट होता है, ठीक है, तो उसके अंदर वन लीटर से ज़्यादा पानी आता है, तो मैंने वो यहाँ पे मोर देन वन लीटर में लिखा है। छोटी सी वाटर बॉटल जो होती है तो उसमें वन लीटर से कम आता है, इसके लिए लेस देन वन लीटर में। कुकर जो होता है जिसमें मम्मा खा खिचड़ी बनाती है या कोई भी चीज़ बनाती है, तो उसमें मोर देन वन लीटर आता है, तो इसे यहाँ पे लिखा। टेट्रा पैक जूस जो नहीं आप टेन रुपीज़ के फ्रूटी, माज़ा वो सब खरीद के पीते हो, तो उसमें वन लीटर से कम आता है, तो वो मैंने यहाँ पे लिखा। Large bottle of Pepsi, Pepsi की बड़ी बॉटल, तो वो मोर देन वन लीटर में। अ स्मॉल सॉस पैन जिसमें मम्मी आ, आपने देखा होगा आ, चीला बनाती है या डोसा डोसा बनाती है, तो वो सॉस पैन कहते हैं, तो वो वन लीटर से कम। अ जग, जग में more than one litre. Cup जिसमें आप चाय पीते हो, तो वो मैंने यहाँ पे लेस देन वन लीटर में लिखा है। बिग बकेट जो आपके बाथरूम में होगा, तो वो मैंने यहाँ पे मोर देन वन लीटर में लिखा है। ओके, फिर यहाँ पर आपको नीचे दे रखे हैं जहाँ पे आपको bucket one, bucket two, bucket three, आपको वहाँ पे गेस करना है और मेजर लिखना है कि आपका जो गेस था कितना था और कितना पानी उसमें एक्चुअली आया। तो that you need to do it by your own. Okay, अब आप पेज नंबर 156 में आ जाएंगे। 156 में आपको मैच द फॉलोइंग दे रखे हैं, मैं राइट। सबसे पहले आपको मैच करना है, यहाँ पे कुछ लीटर्स में वेट दे रखे हैं, उनको मैच करना है कि कि-, कौन से कंटेनर में कितना आएगा। जैसे कि 12 लीटर्स का है तो 12 लीटर्स ये बकेट में आ जाएगा, तो मैंने उसके साथ मैच कर दिया, तो आप भी इसी तरीके से मैच करोगे। लेस देन हाफ लीटर तो ये आई ड्रॉप्स में, आधे लीटर से भी कम। अबाउट 5 लीटर्स, 5 लीटर्स जितना कहाँ तक आएगा, वाटर सुराया में, ठीक है। और थाउज-, थाउजेंड लीटर्स, तो ये बड़े वाटर टैंक में 1000 लीटर्स आ जाएंगे। फिर है हाफ लीटर, हाफ लीटर ये मिल्क मेजर वाली चीज़ में, तो आप इसी तरीके से मैच करोगे जैसे मैंने मैच किया है अपनी ही टेक्स्ट बुक में। ओके, फिर आप देखोगे पेज नंबर 157 में हुज जग होल्ड्स मोर, किसके जग में ज़्यादा पानी होल्ड होता है। If Naina pours one glass of water in her jug it looks like this. जब नैना अपने पानी, जग में एक ग्लास पानी डालती है तो इतना वो दिखता है। Naina thinks she, she will have to pour around three glasses of water to fill the jug. What do you think? Naina ऐसा सोचती है कि उसको थ्री ग्लासेस ऑफ वाटर के भरने डालने पड़ेंगे तो उसका जग फुल हो जाएगा। बट ऑब्वियसली आप अगर ध्यान से देखोगे तो एक ग्लास में अगर इतना पानी भर चुका है तो थ्री ग्लासेस में तो आराम से भर जाएगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिखा है correct Naina will have to pour three complete glasses of water to fill the jug. यहाँ पे नैना की स्पेलिंग थोड़ी गलत हो गई है, आप राइट लिख लेना ऊपर से देख के। फिर यहाँ पे आती है बात जीतू की। If Jitu pours one glass of water in his jug it looks like this. जब जीतू अपने जग में एक ग्लास पानी डालता है तो वो इस तरीके से दिख रहा है। Whose jug holds more water? यहाँ है नैना का जग, यहाँ है जीतू का जग। आपको बताना है किसके जग में ज़्यादा पानी आएगा। जग देख के ही पता चल रहा है किसके जग में ज़्यादा पानी आएगा, जीतू's जग। तो मैंने इसको इसी तरीके से यहाँ पे लिखा है, Jitu's jug holds more water. How many glasses of water do you think Jitu should pour to fill his jug? कितने ग्लासेस ऑफ वाटर जीतू को डालने पड़ेंगे उसके जग को भरने के लिए? तो जीतू अगर नैना को थ्री ग्लासेस डालने, ठीक है, और जीतू का जो जग है वो नैना के जग से बड़ा भी है, तो उसको कितने ग्लासेस डालने पड़ेंगे? फोर ग्लासेस। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिखा Jitu will have to pour around four glasses to fill his fill the jug. If Jitu pours one more glass of water his jug will be around dash full. अभी इतना, अगर वो एक और ग्लास पानी डाले तो उसका जग कितना भर जाएगा? एग्जैक्टली राइट, वो हाफ हो जाएगा, तो हाफ फुल। अब आप पेज नंबर 158 पर आ जाएंगे जहाँ पे हम नसीम और अब्दुल की बात करेंगे। Naseem and Abdul to fill their pots each with water. Naseem और अब्दुल दोनों को अपने पोट्स फिल करने हैं पानी से। Both pots were equally big and heavy. दोनों ही पोट्स इक्वली बड़े हैं और भारी हैं। So they went to tap again and again. इसके लिए वो बारी बारी टैप में जाके पानी भर के लाते थे और, अ, अ, पोट को भरते थे। उन दोनों के पास अपनी अपनी ही बॉटल्स थी, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे नसीम की बॉटल है और यहाँ पे अब्दुल की बॉटल है। Naseem had to fill her bottle 16 times from the tap, but Abdul had to fill his bottle only 8 times. Naseem बेचारी को 16 टाइम्स टैप तक आके अपनी बॉटल को फिल करना पड़ा, पर अब्दुल को सिर्फ 8 टाइम्स आना पड़ा। तो ऐसा क्यों?
तो आप ये पिक्चर में ही देख सकते हो, अब्दुल की बॉटल कितनी है, कैसी है, बड़ी है, और नसीम की बॉटल कितनी है, कैसी है, छोटी। तो वही यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हमसे यही पूछा है, why did Naseem go more times than Abdul. Naseem को क्यों ज़्यादा टाइम जाना पड़ा? नसीम को इसीलिए ज़्यादा टाइम जाना पड़ा क्योंकि उसकी बॉटल छोटी है एज़ कंपेयर टू अब्दुल। इसके लिए मैंने यहाँ पे ऐसे लिखा है, Naseem had to go more times than Abdul because her bottle is smaller than Abdul's bottle. Naseem's bottle can hold dash as much water as Abdul's bottle. Naseem की बॉटल कितना होल्ड करती है? नसीम कितने टाइम्स गई? सिक्सटीन टाइम्स, ठीक है। सिक्सटीन का अगर मैं हाफ करूँगी तो एट होता है, और अब्दुल कितने टाइम्स गया था? एट टाइम्स। तो इसका मतलब है नसीम की बॉटल आधा होल्ड कर सकती है as compare to Abdul's bottle. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे हाफ लिख दिया। How many glasses, कितने glasses? Pot B holds eleven glasses of water. Pot A holds twice as much as water pot B. Pot B hold करती है इलेवन ग्लास ऑफ वाटर को। अब जो पोट ए है वो पोट बी से ट्वाइस, ट्वाइस यानी टू टाइम्स होल्ड करती है, तो कितना वाटर होल्ड करेगी, मतलब कितने ग्लासेस ऑफ वाटर उसको चाहिए होंगे पोट ए को। How many glasses of water are needed to fill pot A? Already कहा ट्वाइस वाटर है, टू टाइम्स, तो हम यहाँ पे इलेवन इंटू टू कर देंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? पोट ए में कितने वाटर, कितने ग्लासेस चाहिए हमें? ट्वेंटी टू ग्लासेस। तो वो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन करते हुए लिखा है। If you want you can write the whole explanation और otherwise you can only write eleven into two that is equals to twenty two. अब पेज नंबर हंड्रेड एंड फिफ्टी nine पे आ जाएंगे। Filling pot holes. Pot holes का मतलब है रास्ते में जो गड्ढे पड़ते हैं उसे पोर्ट होल्स कहते हैं। This is a small town near Kohima. Kohima के पास एक छोटा सा टाउन है। There are some pot holes in the road. Road पे बहुत सारे पोर्ट होल्स हैं। Before the rain comes children want to fill the holes with pebbles. बारिश आए उसके पहले ही उन्हें होल्स को पत्थर डाल के बंद कर देने, छोटे छोटे pebbles. They bring pebbles in mugs of the same size. वो पेबल्स को एक ही साइज के मग्स में लेके आए। Hole A gets filled with nine mugs of pebbles. Hole A में नाइन मग्स लगे, होल बी में एटीन मग्स लगे, होल सी में ट्वेल्व मग्स लगे पेबल्स के। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे बोला है mark A B C on the right hole in the picture. यानी देखो सबसे पहले पोर्ट होल ए में कितने मग, मग्स लगे थे? नाइन मग्स। तो यहाँ पे सबसे छोटा वाला होल मुझे एक ही दिख रहा है जो कि है ए, तो मैंने यहाँ पे फर्स्ट वाले में ए लिख दिया। फिर होल बी में कितने eighteen mugs, eighteen mugs of pebbles लगे, मतलब बड़ा होल होगा। तो हमारे पास सेकेंड और थर्ड ऑप्शन ही है, तो उनमें से जो बड़ा वाला है वो थर्ड है, इसके लिए मैंने यहाँ पे बी लिख दिया। फिर होल सी में ट्वेल्व मग्स, हमारे पास सिर्फ सेकेंड ऑप्शन बचा है तो मैंने सेकेंड ऑप्शन पे सी लिख दिया। Which is the biggest pot hole, इनमें से कौन सा गड्ढा सबसे बड़ा है? Exactly right, pot hole B, यानी बी वाला सबसे बड़ा है। If jugs are use to hole A, sorry, if jugs are used, hole A gets filled with five jugs. How many jugs of maples are needed to fill hole B? अगर हम मग के जगह पर जग यूज़ करें, ठीक है, होल ए को फिल करने के लिए फाइव जग्स यूज़ हुए, तो कितने जग्स हमें होल बी को यूज़ फिल करने के लिए लगेंगे? हमें मग्स कितने लगे थे? नाइन, और होल बी में कितने लगे थे? एटीन। अगर मैं एटीन का हाफ करूँ तो कितना होता है? नाइन। मतलब यहाँ पे अगर फाइव है तो हमें इसका क्या करना पड़ेगा? ट्वाइस करना पड़ेगा, राइट? कि यहाँ पे आप देख रहे हो नाइन का डबल है यहाँ पे होल बी में, होल ए में नाइन था तो उसका डबल किया होल बी में तो एटीन हो जाता है, nine into two eighteen, twice किया यानी। तो वैसे ही यहाँ पे अगर फाइव दे रखा है तो फाइव इंटू टू कर देंगे तो होल बी में हमें कितने जग्स की ज़रूरत पड़ेगी? टेन जग्स की ज़रूरत पड़ेगी। बेसिकली हम क्या कर रहे हैं? ट्वाइस कर रहे हैं, डबल कर रहे हैं। I hope you guys understood well. Thank you.